एपिसोड के स्टार्ट में हमें बताया जाता है कि एक बार क्रिसमस ईद पर आधी रात को कुछ फ्रेंच लेडी रूबी रोड के चर्च में आई थी। उसने छोटी सी न्यूबॉर्न बच्ची उठा रखी थी। वो उस बच्ची को चर्च के दरवाजे पर रखकर वहां से चली गई, जिसके बाद चर्च वाले उसे बच्ची को उठाकर अंदर ले गए थे और उन्होंने उसे जगह की वजह से उसका नाम रूबी रखा और उस लेडी को दोबारा कभी नहीं देखा गया, कोई उसका नाम तक नहीं जानता था। और उसी रात एक टाइम ट्रैवलर डॉक्टर हू वहाँ वापस आया। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें फर्स्ट दिसंबर 2023 का दिन दिखाया जाता है, जहां रूबी अब 19 साल की हो चुकी थी और वह एक लेडी को इंटरव्यू देते हुए अपनी स्टोरी बता रही होती है कि वह कैसे चर्च वालों को मिली और उसका नाम कैसे रखा गया। यहाँ रूबी यह भी बताती है कि उसे काला ने अडॉप्ट किया था, जिसे अब वह दुनिया की बेस्ट मॉम मानती है। तभी शो का ट्रैक्टर उन्हें ट्रक करते हुए कहता है कि मुझे शो के बीच कुछ आवाज आई है, जैसे दरवाजा खोलने की या फिर किसी के विस्परिंग की, मगर वह लोग इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं देते। Then shooting दोबारा स्टार्ट करते हुए लेडी रूबी को बताती है कि शो को करने का रीजन यह है कि हम तुम्हारी बर्थ मदर या फादर को ट्रैक करने में तुम्हारी हेल्प करें तुम्हारे डीएनए सैंपल के थ्रू। तभी हम देखते हैं कि उसे जगह को छोटे से क्रिएचर आगे चुपके से शरारतें कर रहे थे, जिस वजह से वहां रखे लेंस रूबी के ऊपर गिर जाते हैं, मगर वह बच गई थी। मगर उन क्रिएचर्स ने उसे लेडी को हट कर दिया था। अगले सीन में हमें 22 दिसंबर की रात दिखाई जाती है, जहां रूबी क्लब में अपने फ्रेंड्स के साथ पार्टी कर रही थी। वहां डॉक्टर हो भी रूबी पर नजर रख रहा था। उसके बाद अगले दिन 23 दिसंबर की रात को भी रॉबी उसे क्लब में होती है और डॉक्टर डांस कर रहा होता है, तो रूबी को उसका डांस काफी अच्छा लगा था। यहाँ पर भी वह छोटे क्रिएचर्स रूबी के साथ शरारतें कर रहे थे, जिस वजह से रूबी का ग्लास नीचे गिरने लगता है, जिसे डॉक्टर ने बचा लिया था। वह रूबी से बोलता है कि मैं हेल्थ एंड सेफ्टी डिपार्टमेंट से हूँ और पूछता है कि क्या तुम्हारे साथ ऐसा असर होता रहता है चीजें टूटना या फिर गिरना, जिस पर रूबी रहती है कि हाँ, क्योंकि मैं बहुत अनाड़ी हूँ। मगर डॉक्टर बोलता है कि नहीं, इसकी रीजन इससे भी ज्यादा बुरी है। एंड then doctor वहां से चला गया था। उसके बाद पार्टी से वापस जाते हुए रोड पर रूबी अपने फ्रेंड्स को बताती है कि मैं अक्सर चीजों को खराब कर देता हूँ, जिससे मेरा बहुत नुकसान होता है और इसी वजह से मेरी जब भी चली गई मुझे लगता है कि मेरे साथ कोई बैड लक चल रहा है। Then वो लोग टैक्सी में होते हैं तो सिग्नल पर गाड़ी रुक जाती है, जहां ऊपर लगा मैस्कॉट उनके ऊपर गिरने ही वाला था। आगे दूर खड़ा डॉक्टर अपनी डिवाइस से सिग्नल को ग्रीन कर देता है। वहां से टैक्सी तो गुजर जाती है, बट वो मैस्कॉट डॉक्टर के ऊपर गिर जाता है, जो कि एक लेडी को बचाते हुए आगे आ गया था क्योंकि उसके हाथ में प्राम थी। हम देखते हैं कि इस मैच कोर्ट की आवाज भी इस क्रिएचर ने खोली थी रूबी को तंग करने के लिए। डॉक्टर उस लेडी से पूछता है कि इस टाइम फ्रॉम लेकर तुम क्यों घूम रही हो, जिस पर वह कहती है कि इसमें बच्चे नहीं, मेरी शॉपिंग है। डॉक्टर ये देखकर शॉक रह गया था। देन डॉक्टर ऊपर उस क्रिएचर को भी देख लेता है। तभी एक पुलिस ऑफिसर वहां आकर के डॉक्टर से पूछता है क्या तुम ठीक हो, मुझे इस एक्सीडेंट की रिपोर्ट दिखाओ। तो डॉक्टर उसे अपना फनी सा इंट्रोडक्शन देते हुए स्टेटस में चला जाता है क्योंकि उसकी टेलीपोर्टेशन मशीन है, मगर वह ऑफिसर भी पीछे आ गया था। डॉक्टर उसे बोलना है कि मुझे अपने सोनिक स्क्रूड्राइवर से पता चला है कि तुम्हारी पॉकेट में डायमंड है, तो तुम कल जिस लड़की को प्रपोज करने वाले हो वह हाँ कर देगी। ऑफिसर ये सुनकर खुश हो जाता है। उसके बाद डॉक्टर ट्रेडिशनल वहां से चला गया था। अगले दिन रूबी ग्रोसरी शॉपिंग करके घर वापस आती है तो वहां से मिलने पर ऑलरेडी एक आदमी पर गुस्सा कर रही होती है कि तुमने ये पुलिस बॉक्स यहाँ लाकर क्यों रखा, जो कि डॉक्टर का टेड्स होता है, मतलब टाइम मशीन। वह आदमी बोल रहा था कि मैं नहीं रखा, बट लेडीज बात को नहीं मानती। यहाँ भी वो क्रिएचर रूबी के साथ शरारत करते हुए उसकी सारी ग्रोसरीज गिरा देते हैं। तो घर पहुंचकर रूबी मॉम को बताती है कि मैं सब चीज़ ले आई हूँ, बस एक गिरकर टूट गई। कभी उसकी मॉम उसे खुशी से बताती है कि अभी हमारे घर एक न्यू बेबी आने वाला है कुछ दिन के लिए। सुनकर बहुत एक्साइटेड थी क्योंकि आज उसका भी बर्थडे था। और देन एक लेडी बच्चे को लेकर आती है जो कि एक गर्ल थी और उसका नाम लुलू बेल होता है। देन वो लेडी वहां से चली जाती है। काला एक फ्रोस्टा होम चलाती थी बट रूबी को उन्होंने अडॉप्ट कर रखा था। उनके साथ काला की मॉम छेदी भी रहती थी। उसके बाद काला रूबी को बच्चे के पास छोड़कर जरूरी शॉपिंग के लिए जाती है। उसने रूबी से कहा था कि बच्चे का ख्याल रखना। तभी रूबी को शो वाली लेडी रवीना का फोन आता है और वह बताती है कि सॉरी, तुम्हारे मॉम और डैड का कोई ट्रेस नहीं मिला पूरी दुनिया से। वह भी सुनकर बहुत सैड हो जाती है। साथ ही देवीना उससे पूछती है क्या तुम्हारे साथ कोई बैड लक कोई, क्योंकि उसे शो के दिन के बाद से मेरे साथ बहुत बुरा हो रहा है, मुझे मारा गया, आप फेंका गया, मैं बोर्ड से भी गिर गई, मेरे बहुत से एक्सीडेंट हुए। यहाँ हम देखते हैं कि रवीना अभी भी काफ़ी इंजर्ड थी और वह रूबी से बोलता है कि मुझे बताओ कि सबको कैसे रोकता है। तभी अचानक पास रखा क्रिसमस ट्री उसके ऊपर गिर जाता है और कॉल कट जाती है। तभी लुलू बेल के रूम में लगे रिकॉर्डर से कुछ आवाज़ आती है जैसे कोई वहां बात कर रहा हो। रूबी काफ़ी हैरान हो गई थी। तभी वह आवाज़ उसे हैप्पी बर्थडे बोलती है और अब रूबी भागकर उस रूम में जाती है। वहां से लुलू बेल गायब थी और उसे क्रिएचर की फोटो मिलती है जो कि अभी उनकी कैमरा से खींची गई थी। और तभी वह क्रिएचर छत से ऊपर जाते हुए देखी है तो रूबी भी उसके पीछे छत पर आ जाती है जहाँ वह क्रिएचर लुलुबेल को बास्केट में डालकर ऊपर आसमान की तरफ ले जा रहे थे। वह भी उनके सीढ़ी पर चढ़ जाती है। तभी वहां कहीं से डॉक्टर भी आ गया था जो कि सीढ़ी के साथ साथ छत पर भागते हुए रूबी से पूछता है कि तुम ये क्या कर रही हो, किस लिए आसमान से सीढ़ी पर चढ़ गई। वह भी बोलती है वो क्रिएचर्स बच्चे को ले गए। इसके बाद डॉक्टर भी जमकर कूदता है और सीढ़ी पर चढ़ जाता है और बताता है कि इन क्रिएचर्स को गोब्लिन कहते हैं। रूबी को सीधी पकड़े रहना काफ़ी मुश्किल लग रहा था तो डॉक्टर उसे अपने स्पेशल इंटेलिजेंट ग्लव्स देता है और बताता है कि इस तरह मेरा सारा वेट ये ग्लव्स करी करते हैं और मुझे लटके रहने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती। रूबी उन्हें सुपर ग्लव्स का नाम देती है। तभी हम देखते हैं कि वह सीढ़ी ऊपर फ्लड करने वाली एक शॉप के साथ अटैच थी। डॉक्टर बताता है कि गवर्नमेंट का ठिकाना है और ये लोग यहाँ बच्चे खाते हैं, लेकिन अब वो हमें भी खा जाएंगे। रोदिए सुनकर डर जाती है। दिन ऊपर शिप में पहुंचने पर गोब्लिन उन्हें बांध के रूम में बंद कर देते हैं। रूबी डॉक्टर को बताती है कि आज मेरा बर्थडे है, तो डॉक्टर बोलता है कि अगर तुम्हारा और लुलू बेल का बर्थडे से है तो इसी तफाक की वजह से उठाया, क्योंकि बच्चों को और टेस्टी बनता है। ये गोब्लिन्स चांस को इंसीडियस और लाख के पीछे जाते हैं, जैसे तुम्हारे साथ बैड लक हो रही थी इसलिए मैं तुम्हारे पीछे आया, क्योंकि यह गवर्नमेंट क्रिसमस पर इस बच्चे के आने का जान चुके थे। ये लोग कॉन्फिडेंस के बारे में पहले से जान लेते हैं और ये लोग तुम्हारे साथ एक्सीडेंट करके तो इन दिनों के साथ जोड़ना चाहते थे ताकि तुम्हें ये दिन याद रहे। तो भी पूछती है कि तुम्हें ये सब कैसे पता, तो डॉक्टर बोलता है कि यह सब मैं अभी डिस्कवर किया, जिसके बाद वह खुद को छुड़ा लेता है। उसने रूबी के हाथ भी खोल दिए थे। डॉक्टर अपने सोनिक स्क्रू ड्राइवर से दरवाजा खोलने की कोशिश करता है मगर वह काम नहीं करता क्योंकि वह सिर्फ मेटल पर ही काम कर सकता था, बट वहाँ सब कुछ राशियों से बंधा हुआ था। रूबी बोलती है कि हमें जल्दी बाहर निकलना होगा वरना वह बच्चे को खा जाएंगे। साथ में डॉक्टर के पूछने पर बताती है कि मेरा जन्म शायद दो बजे हुआ था, जिस डॉक्टर कंक्लूड करता है कि मेरी कोइंसिडेंस थ्योरी के अकॉर्डिंग ये बच्चे को दो बजे बजे ही खाएंगे और वही शायद उनकी फीस का टाइम होगा और अब दो बजे बजने में सिर्फ पाँच मिनट बाकी थे। साथ ही डॉक्टर नोटिस करता है कि शिव को उनके वापस रूबी के फ्लैट के ऊपर जा रहा था। डॉक्टर गोब्लिन की बनाई रोड का ट्रैक समझते हुए एक रस्सी को खींचता है तो उसे दरवाजा खुल गया था। देन वह आगे बढ़ते हुए एक और रस्सी के थ्रू इवेंट शाफ्ट को लेता है और वह दोनों उसे डॉक्टर में आगे बढ़ जाते हैं। तभी एक बेल की आवाज़ आती है जो कि शायद गवर्नमेंट का डिनर अलार्म था। अब दो बचाने में तीन मिनट बाकी थे। डॉक्टर ने खोल में से नीचे देखा है तो वहाँ बड़े से हाल में सब गवर्नमेंट जमा थे और उनके बीच कन्वेयर बेल्ट पर बच्चे को लाया जाता है। एक ग्रुप वहाँ दिनेश सॉन्ग आ रहा था, साथ में बच्चे की सीजनिंग की जा रही थी। तभी बेल्ट की दूसरी साइड पर गवर्नमेंट का केंद्र बल होता है जो कि काफ़ी बड़ा और कृतिका टोपी से देखकर और ज़्यादा घबरा जाती है क्योंकि बेबी आस्था आस्था आगे बढ़ते हुए उसे किंग के मुंह में जाने वाला था, लेकिन तभी डॉक्टर की कृषि खोलने से रूबी और वह नीचे बेड पर गिर जाते हैं जिससे बेड रुक गई थी। सब गोब्लिन्स चकित होकर उन्हें देख रहे थे, लेकिन जब डॉक्टर बच्चे को उठना है तो गोब्लिन गुस्सा हो जाते हैं। डॉक्टर उन्हें अपना इंट्रोडक्शन देते हुए उनके गाने पर डांस करने लगता है ताकि वह शांत हो जाए।
गोब्लिन किंग भी उनके डांस से खुश हो गया था। इसी बीच डॉक्टर सुपर ग्लव्स निकालकर पहन लेता है और रूबी को भी पहनने के लिए देता है। एंड थे वो दोनों बच्चे को उठाकर कृषि के थ्रू नीचे आ जाते हैं। गोब्लिन किंग उनके भाग जाने पर बहुत ज्यादा गुस्से में आ गया था। थे फाइनली डब्ल्यू डॉक्टर के साथ अपने घर चली जाती है। डॉक्टर वहां चेरी के साथ बातें करता है। धन गोभी के पास चाहते उस क्लब लेता है। ग्लव्स की एनर्जी सिर्फ तीन प्रतिशत रह गई थी। डूबी पूछता है कि वो वापस आ गए तो हम क्या करेंगे। डॉक्टर बोलता है कि वह लोग हम तक एक्सीडेंट के थ्रू पहुंचते हैं, इसलिए हमें हर चीज़ का ख्याल रखना होगा। धर्म दोनों किचन में ओवन और प्लस वगैरह चेक करने लगते हैं, जहां कल के फ्रोस्टा हम बेबीज की फोटोज देखकर डॉक्टर सरप्राइज रह गया था और वह रूबी को बताता है कि मेरी कोई फैमिली नहीं है। और वह लोग पूरे घर के प्लग और स्विचेस वगैरह चेक करते हैं कि गोब्लिन्स ने कहीं डेथ ट्रैप ना प्लान किया हो। इतनी देर में कार्लो भी घर वापस आ जाती है और डॉक्टर के इंट्रोडक्शन सुनकर वह परेशान हो गई थी कि कहीं बच्चे को कोई प्रॉब्लम है, जो डॉक्टर को बुलाया गया। डॉक्टर बोलता है कि मैं बस रूटीन विजिट के लिए आया हूँ। दान कार्लो गोविंदा की फोटो सब बताने वाली थी कि आज का दिन बहुत बुरा था, बट डॉक्टर उसे रोक देता है कि मॉम को परेशान मत करो। इसके बाद रूबी कर्म को बस इतना बताती है कि उसे टीवी शो वालों को मेरे पेरेंट्स का कोई ट्रेस नहीं मिला। तो कल बोलता है कि मैं पास से खुश हूँ क्योंकि अगर वह मिल जाते तो मैं तुम्हें उनके साथ शेयर कैसे करती, तुम सिर्फ मेरी हो। तैंतीस बच्चों को अब तक मैं फ्रोस्टा हम में पाल, बट तुम्हें सिर्फ मेरे पास रुकी, तुमने मेरी जिंदगी बना दी। उनकी इमोशनल बातें सुनकर डॉक्टर बोलता है कि मैं भी अडॉप्टेड चाइल्ड था, यह मुझे अभी पता चला। जिस पर कल बताती है कि यानी तुम भी रूबी की तरह हो, what a coincidence. तो डॉक्टर जल्दी से रोकते हुए कहता है कि कौन सी डांस की बात ना करो, बट अगले ही पल वह खुद भी दोबारा ये शब्द बोल देता है, जिससे बाहर शोर सुनाई देता है और अचानक उनका घर टूटने लगता है। घर की छत में दरार आ गई थी, फ्लैट हाफ में से क्रैक हो चुका था। डॉक्टर चेक करके बताता है कि thank God वह चले गए, यह उनका गुड बाय गिफ्ट था। और वह देखता है कि गोब्लिन फोटो से भी गायब था। सुबह खुश हो जाता है, बट तभी डॉक्टर नोटिस करता है कि अब रूबी भी गायब हो गई थी, यानी वह रूबी को ले गए। और इससे भी बड़ा कार्लो को रूबी के बारे में कुछ याद नहीं था। वह रूबी का नाम सुनकर स्ट्रेंज बीएफ करती है, मतलब गोब्लिन्स ने कल की मेमोरी भी वॉश आउट कर दी थी। डॉक्टर चेरी से पूछता है, मगर वह भी यही बोलती है कि मैं रूबी को नहीं जानती। एंड सडनली उनके घर में आई क्रश भी खुद ही ठीक हो जाते हैं। डॉक्टर कल को काफ़ी समझाने की कोशिश करता है, बट वहां से अब उन बच्चों की फोटोज भी गायब हो चुकी थी कि मैं अभी तक सिर्फ पाँच या छह बच्चों को ही पल है। डॉक्टर उसे तैंतीस बच्चों का बताता है तो वह नहीं मानती और बताती है कि मैं तो बस कुछ पैसों के लिए कभी कभी यह काम करती हूँ, तुम मुझे किसी और की जगह समझ रहे हो। कल के एटीट्यूड भी थोड़ा डिफरेंट था। वह रोते हुए बोलती है कि मैं ऐसे अकेली ही ठीक हूँ, मुझे बचा नहीं चाहिए। डॉक्टर समझ चुका था कि गवर्नमेंट स्टाइल में पीछे जाकर रूबी को ले गए हैं जब वह न्यू बॉर्न थी। अब उसे ही टाइम में पड़े क्रैक को सही करना होगा और वह सब कुछ ठीक कर देने का प्रोमिस करते हुए वहां से चला जाता है। जब रूबी की मां से चर्च के आगे रख कर जाती है, ये वही सीन था जो मूवी के स्टार्ट में दिखाया गया थे। डॉक्टर उनकी सीढ़ी के थ्रू शिप में जाने की कोशिश करता है, मगर आती सीढ़ी तो है कि तुम ये क्या कर रही हो, इसलिए आसमान से लड़की सीढ़ी पर चढ़ गई। वह भी बोलती है वो क्रिएचर्स बच्चे को ले गए। इसके बाद डॉक्टर भी जमकर की सीढ़ी पर चढ़ जा, मगर आधी सीढ़ी टूट जाती है। उधर गोब्लिन किंग रूबी को बस खाने ही वाला था कि तभी डॉक्टर अपने सुपर ग्लव्स के थ्रू सीढ़ी को खींचते हुए शिप नीचे लाता है, जो कि सीधा चर्च के पिलर पर गिरती है और वह पिलर किंग की बॉडी में सटेप हो जाता है, जिससे वह मर गया था। उसके बाद शिप अचानक से गायब हो जाती है और नीचे गिरने वाली रूबी को डॉक्टर कैच कर लेता है। देन डॉक्टर उसे चर्च के दरवाजे पर रख वहां से दूर छुप के देखा है कि प्रीस्ट रूबी को उठाकर अंदर ले गए थे। उसके बाद डॉक्टर ट्रेडर्स के थ्रू इस प्रेजेंट टाइम में वापस आ जाता है, जहां रूबी का फ्लैट क्रैक था और वहां रूबी को पहले जैसा देखकर खुश हो जाता है। वह रूबी को ये सारी बात बता रहा था कि तभी उसे दबीना के बारे में क्या आता है जिसके ऊपर ट्री गिरा था है। सो वो अगेन टाइम में वापस जाकर दबीना की भी लाइफ बचाता है, लेकिन अब की बार वापस आने पर वह रूबी के पास नहीं जाता, बल्कि रूबी उसे ढूंढते हुए टार्डिस में पहुंच जाती है, जो कि अंदर से बहुत बड़ा था। ये देखकर रूबी काफ़ी इम्प्रेस होती है और इसके साथ ही यह मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है।